सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज हम बात करने जा रहे हैं NCERT 11th class mathematics exercise 3.4, जो कि टॉपिक है principal and general solution of trigonometrical equation. इसके पहले हम इसके फार्मूले डिस्कस कर चुके हैं, है ना। आ, इसकी लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो आपको अपने आप ही उसका असल वो जो है नोटिफिकेशन मिल गया होगा, आपने देख भी लिया होगा। अगले काहे को देखें भाई, काहे कोई मैथमेटिक्स देखें, अरे वो तो देखना ही पड़ेगा, हमको नहीं देखो किसी और को देखोगे, किस कहीं जाओगे पढ़ने के लिए। ये तो जो यूट्यूब पे जो वीडियोस का कंसेप्ट है वो दो तरीके से, देखिए हम अपने फ़ायदे के लिए काम करते हैं वो अलग चीज़ है, लेकिन मेन होता है कि आपको कंटेंट अवेलेबल हो जाता है और आप बहुत जगह कंपेयर भी कर लेते हैं कि which teacher is teaching well, किसका एक्सप्लेनेशन अच्छा है, वो अच्छी चीज़ है। और छोड़िए, अच्छा हम बात करने जा रहे हैं 3.4 एक्सरसाइज की। फार्मूले हमने बता दिए हैं, अब दोबारा नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पर एक आया जनरल और प्रिंसिपल सोल्यूशन, पहले दोनों का मतलब समझिएगा। जैसे साइन थीटा 1/2 है तो आपको 0 से 360 के बीच, क्योंकि आप जानते हैं जो एंगल होता है ना, ये 0 डिग्री होता है और ये 180 होता है, ये आपका टू थ्री सिक्सटी होता है। तो 0 से 360 के बीच जो भी एंगल आएंगे जो उस वैल्यू को सेटिस्फाई करेंगे वो प्रिंसिपल वैल्यू होगी, है ना। अभी यहाँ प्रिंसिपल होगी, फंक्शन में जरा कुछ नाम चेंज हो जाएंगे, फिलहाल यहाँ की बात कर रहे हैं। और हर वो एंगल जो उसको सेटिस्फाई कर दे, हर एंगल वो जनरल सोल्यूशन होता है, ठीक है। तो Exercise 3.4 की हम बात करने जा रहे हैं। फार्मूले जो आते जाएंगे वो हम लिखते जाएंगे आपको। जैसे पहला क्वेश्चन है आपका, पहला क्वेश्चन उन्होंने कहा है कि find the principal and general solution of the equations. पहला है tan theta is equal to tan x is equal to root three, tan x is equal to root three. तो पहले बात करेंगे फॉर प्रिंसिपल सोल्यूशन, लिखने की क्या जरूरत है। <clears throat> 0 से 360 की भी जो वैल्यू आएगी प्रिंसिपल हो जाएगी और जनरल के लिए फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। देखिए सबसे पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि रूट थ्री टेन में किसकी वैल्यू होती है। अगर आपको पाई से परहेज हो तो आप डिग्री में एंगल लिख दो, बाद में पाई में कन्वर्ट कर देना। रूट थ्री टेन में किसकी वैल्यू होती है, तो आप कहेंगे रूट थ्री टेन में सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है, यानी इसको लिखा जा सकता है टेन सिक्सटी डिग्री। हम जानबूझ के डिग्री में लिख रहे हैं, आप रेडियन में बाद में कन्वर्ट कर लीजिएगा। अच्छा, क्या और कोई एंगल भी होता है? क्योंकि हमने ए एस टी सी पढ़ रखा है, ए एस टी सी, ठीक है। ये वाला जो क्वाड्रेंट होता है उसमें टेन पॉजिटिव होता है और ये होता है वन एट्टी प्लस, यानी इसको हम लिख सकते हैं tan one eighty plus sixty degree, यानी ये दोनों एंगल ऐसे हैं जो 0 से 360 के बीच लाई करते हैं, ठीक है। तो ये जो दोनों एंगल हैं वो 0 से 360 के बीच में हैं, तो इसको जनरल सोल्यूशन कहते हैं। तो अगर हमसे कहें general solution of x, sorry क्या लिख रहा हूँ, इसको प्रिंसिपल कहते हैं, जनरल के लिए नहीं इसको यूज करते हैं। तो जब प्रिंसिपल सोल्यूशन की बात करेंगे प्रिंसिपल सोल्यूशन, ये स्कूल वाला प्रिंसिपल नहीं है। तो x की वैल्यू एक तो 60 डिग्री आएगी और एक आपकी 240 डिग्री आएगी। क्योंकि डिग्री में आपको नहीं लिखना है, पूरे लिख दिया तो लिख दिया तो लिख दिया, रेडियन में कन्वर्ट करना है। तो यानी कि ये आपका पाई बाई थ्री हो जाएगा और ये तीन गुना होता है, चार गुना होता है, नहीं छः चौक चौबीस, तो फोर पाई बाई थ्री। तो ये तो हो गया आपका प्रिंसिपल सोल्यूशन। जनरल सोल्यूशन क्या होता है जरा देखिए ध्यान से। जनरल में हमने बताया था जनरल सोल्यूशन, हम जानते हैं कि if tan theta is equal to tan alpha, तो थीटा की वैल्यू बताई गई थी एन पाई प्लस अल्फा। याद करिए अभी इसके पहले वाले वीडियो में हमने डिस्कस किया है, आपने इसके अगर फॉर्मूले पढ़ लिए हो, नहीं फॉर्मूले पढ़ लिए तो याद कर लीजिएगा। तो यहाँ जो, यहाँ जो थीटा क्या है, एक्स है, तो एक्स इज इक्वल टू यहाँ पर क्या आएगा, एन पाई, और अल्फा जो पहला एंगल होता है पाई बाई थ्री, तो प्लस पाई बाई थ्री, जहाँ एन क्या है, इंटीजर है, where n belongs to, n belongs to integer. तो ये आपका प्रिंसिपल सोल्यूशन है, ये आपका जनरल सोल्यूशन है, ठीक है। यानी ये एक जीरो से 360 के बीच जो एंगल है, और ये हर एंगल आप इनको रखते जाओ सब एंगल मिल जाएंगे आपको, जितने भी संसार में एंगल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है sec x is equal to two. अब आप कहेंगे सेक का फॉर्मूला तो आपने पढ़ाया नहीं, कोई जरूरत नहीं है, साइन कॉस टेन में इसको कन्वर्ट कर लीजिएगा, सेक को कॉस में कन्वर्ट कर दो, तो आप जानते हैं सेक कॉस का उल्टा होता है, तो जब कॉस एक्स लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगी, ये भी पलट जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब आपको लिखेंगे for principal solution, for principal solution क्या हमने बताया, कॉस की वो एंगल्स की वैल्यू जो कि जीरो से 360 के बीच लाई करती है। चूंकि ए एस टी सी हमने पढ़ रखा है, ए एस टी सी के हिसाब से कॉस यहाँ पॉजिटिव होता है और यहाँ पॉजिटिव होता है, ठीक है। अच्छा, वन बाई टू वैल्यू किसकी होती है, एक तो कॉस 60 डिग्री की होती है, 60 बोले तो पाई बाई थ्री, और दूसरा ही cos two pi minus pi by three की वैल्यू भी होती है। अब पाई में ही लिखेंगे हम, ठीक है, पाई में आप लिखना सीख लीजिए डायरेक्ट। ये 360 होता है, ये 60 होता है, 360 माइनस थीटा भी वैल्यू होती है। तो x की वैल्यू यहाँ क्या निकलेगी, एक तो पाई बाई थ्री निकलेगी, और ये कितना आएगा, तीन दूनी छः माइनस एक, फाइव पाई बाई थ्री। तो ये तो हो गया आपका प्रिंसिपल सोल्यूशन, ठीक है, मुख्य मान जो होता है। अब आप जब जनरल सोल्यूशन की बात करेंगे तो क्या करेंगे, कॉस के केस में क्या बताया गया था, we know that, we know that अगर मैं ज़रा थीटा को एक्स लिख देता हूँ कि cos x is equal to cos alpha अगर होता है, अगर ये कॉज लिखा है, थोड़ा राइटिंग गंदी है इसलिए गड़बड़ हो जाता है, तो एक्स की वैल्यू क्या होती है, n two n pi plus minus alpha, ये हमने पढ़ा है, ये फॉर्मूला पढ़ा है, इसका डेरिवेशन भी आपने देखा है। सो, यहाँ पर क्या होगा, हियर एक्स की वैल्यू क्या आएगी, टू एन पाई, और अल्फा किसको लिखते हैं, अल्फा जो पहली वैल्यू होती है पाई बाई थ्री, तो two n pi plus minus pi by three, ये आपका जनरल सोल्यूशन होगा जहां पर एन बिलोंग्स टू इंटीजर होगा। अगर कहीं एन हम लिखना भूल जाएं तो इंटीजर को ही बिलोंग करता है, ठीक है। तो this is question number two. Next question है cot x is equal to minus root three और आपको कॉट बताया नहीं गया, तो आपको कॉट को टेन में कन्वर्ट कर लेना है। तो ये क्या आएगा, tan x is equal to minus one by root three. अब प्रॉब्लम ये है कि माइनस की बात तो छोड़ो, अब आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है। देखिए जब माइनस की बात छोड़ देंगे, या नहीं छोड़ते, इधर छोड़ते हैं, तो one by root three tan में किसकी वैल्यू होती है, तो आप कहेंगे टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है। हम जानबूझ के ऐसे लिख रहे हैं, टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है ना। अच्छा देखिए, अगर माइनस को हटाना चाहते हैं तो टेन भैया दो जगह जो है निगेटिव होता है, एक तो टेन यहाँ पर निगेटिव होता है, एक टेन यहाँ पर निगेटिव होता है, क्योंकि यहाँ पर ऑल पॉजिटिव होता है, यहाँ पर टेन और कॉट पॉजिटिव होता है। तो यानी इसको लिख, अगर हम लिखें टेन एक सौ अस्सी माइनस तीस या इसको लिखें टेन तीन सौ साठ माइनस तीस, तो दोनों ही केसेस में ये आपको माइनस टेन थीटा लेगा, क्योंकि tan one eighty minus thirty gives you minus tan thirty और tan three sixty minus thirty also gives you minus tan thirty. इसका मतलब एक्स की जो वैल्यू आएगी, एक तो एक सौ पचास डिग्री आएगी और दूसरे तीन सौ तीस डिग्री आएगी। सही कहा मैंने, ठीक है। अब, अब हम एक सौ पचास को रेडियन में कन्वर्ट ही कर लेते हैं। आप यहाँ रेडियन में डिग्री में लिख करके लास्ट में रेडियन में कर सकते हैं, कोई बात नहीं है। देखो एक सौ पचास को कन्वर्ट किससे करेंगे, पाई से मल्टीप्लाई करेंगे, एक सौ अस्सी से डिवाइड करेंगे, और तीन सौ तीस को किससे करेंगे, पाई से मल्टीप्लाई करेंगे, एक सौ अस्सी से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ ये कट गया, तो ये आएगा तीस पच पंद्रह तिछंग अठारह, तो एक तो एंगल आएगा फाइव पाई बाई सिक्स और इसमें आएगा जीरो कट जाएगा, तिछंग अठारह और तीन ग्यारह, तो एक आएगा एलेवन पाई बाई सिक्स। तो ये तो आपका हो गया प्रिंसिपल सोल्यूशन, ठीक है। अब आपको अगर डिग्री में दिक्कत, रेडियन में दिक्कत नहीं होती है तो आप कोई बात नहीं, पाई में लिख दीजिएगा, है ना, क्योंकि थर्टी डिग्री कितना होता है, पाई बाई सिक्स, छत्तू अठारह, और ये pi minus pi by six करोगे तो फाइव पाई बाई सिक्स अपने आप आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, जब आप बात करेंगे general value of theta, general value of theta x लिख दो, तो आप जानते हैं वी नो that, अभी हम फॉर्मूला बता चुके हैं, we know that कि अगर tan theta is equal to tan alpha हो तो थीटा की वैल्यू बताई थी एन पाई प्लस अल्फा। ये हमने फॉर्मूला बताया था। आप फॉर्मूले को हर जगह लिख सकते हैं। जब आप बार बार फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, जो अप्लाई करने से वो अपने आप वो तैयारी अच्छी हो जाती है। तो सो यहाँ पर क्या है आपका, यहाँ पर tan x is equal to कौन सी वैल्यू लेंगे, पहली वैल्यू ये वाली tan five pi by six, tan five pi by six लेंगे। तो जब जनरल वैल्यू लिखेंगे तो क्या आएगा, n pi plus five pi by six. तो ये आपका जनरल सोल्यूशन होगा, जहां पर एन क्या है, वही जो पीछे होता था, बिलोंग्स टू इंटीजर। ये वेयर लिखा हुआ है, वेन ना पढ़ना, वेयर, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड है। देखिए क्वेश्चन है cosec x is equal to minus two. अब कॉसेक का भी फॉर्मूला नहीं बताया गया तो ठीक है, कॉसेक का रिश्तेदार है साइन, इसको साइन में कन्वर्ट कर दो। तो कॉसेक का उल्टा कौन होता है, साइन, तो इसको लिखेंगे sine x is equal to minus one by two. हम माइनस को फिलहाल गायब कर देते हैं, हम सोचते नहीं माइनस लिखा हुआ है। Minus one by two sine में किसकी वैल्यू होती है, तो आप कहेंगे साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है, साइन पाई बाई सिक्स की वैल्यू होती है, ठीक है। अब साइन को निगेटिव लेना है, और निगेटिव साइन कहाँ कहाँ आता है, ए एस टी सी के हिसाब से साइन यहाँ निगेटिव होता है, यहाँ निगेटिव होता है। यानी अगर इसको हम लिख दें sine pi plus pi by six, sine one eighty plus theta, that is the formula of minus sine theta. या इसको लिख दें sine two pi minus pi by six, sine तीन सौ साठ माइनस थीटा, तब भी आपको माइनस साइन थीटा देगा। तो इसको कैलकुलेट करो, एक्स की वैल्यू क्या आएगी, ये करोगे तो आएगा सेवन पाई बाई सिक्स, और ये करोगे क्या आएगा छह बारह माइनस एक, इलेवन पाई बाई सिक्स। तो ये आपकी क्या लिख रहा हूँ, ये आपकी प्रिंसिपल वैल्यू आ, आ गई है ना, क्योंकि जीरो से तीन सौ साठ के बीच में। जब जनरल वैल्यू लिखेंगे तो देखिए for general value, for general value हम फॉर्मूला क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि if sine theta बराबर साइन अल्फा हो तो थीटा की वैल्यू क्या बताई गई थी, n pi plus minus one to power n alpha. याद करिए, इसके पहले वाले वीडियो में हमने फॉर्मूले दे दिए हैं, अगर आपने नहीं देखा उसको स्किप कर गए हो तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ फॉर्मूला हम लिख रहे हैं सभी क्वेश्चंस में तो अपने आप यूज हो जाएगा। तो सो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो साइन एक्स है और वहाँ साइन कौन सी ली जाएगी, पहली वाली सेवन पाई बाई सिक्स। तो जब जनरल वैल्यू निकालेंगे तो आएगा एक्स की वैल्यू क्या आएगी, n pi plus minus one to power n into seven pi by six. ये आपका आंसर हो गया। जहां एन क्या है, n belongs to integer, n की वैल्यू zero one two three four minus one minus two कुछ भी हो सकती है, ठीक है, इसको नोट करिए।
देखिए फिफ्थ कह रहा है cos four x is equal to cos two x और आपको जनरल वैल्यू निकालनी, प्रिंसिपल निकाल भी नहीं पाएंगे भाई यहाँ पर, अभी फिलहाल तो नहीं निकाल पाएंगे। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन निकालने लगाने के कई तरीके हैं। तरीका एक तो ये है कि भैया इसको इधर शिफ्ट करके ले आओ, है ना, तो इसको इधर शिफ्ट करके ले आओगे तो ये क्या बन जाएगा, cos four x minus cos two x बराबर जीरो, और इसमें लगा दो cos c minus cos d का फार्मूला, ठीक है, तो आएगा माइनस का two sine C plus D by two into sine C minus D by two, और उस, उससे सॉल्व कर लो। दूसरा तरीका ये होता है कि भाई एक तरफ को आप मान लो ये थीटा लिखा हुआ है और एक तरफ को मान लो ये अल्फा लिखा हुआ है, तो जब जनरल वैल्यू निकालेंगे, जनरल वैल्यू ऑफ एक्स, तो इसको थीटा मान के लगाओ, इसको अल्फा मान के लगाओ। तो अभी हम बता चुके हैं, we know that कि अगर कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा होता है तो थीटा की वैल्यू क्या बताई हमने, two n pi plus minus alpha. So यहां पर क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा four x is equal to two n pi plus minus two x, ठीक है। अब चूंकि आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है तो ऐसा थोड़ी होता है कि एक्स की वैल्यू एक्स के टर्म में आ जाएगी, तो इस एक्स को इधर शिफ्ट करना पड़ेगा ना, तो एक तरफ करना पड़ेगा। और एक तरफ करने के लिए देखना पड़ेगा ये पॉजिटिव है निगेटिव है, तो पहले हम टेकिंग पॉजिटिव साइन लेते हैं। हम क्या करते हैं, जरा राइटिंग गंदी है उसको एडजस्ट करिएगा, पॉजिटिव साइन लेंगे तो आएगा four x is equal to two n pi plus का टू एक्स, इसको इधर ले आओ, तो जब टू एक्स आएगा तो two x is equal to two n pi, तो एक्स की वैल्यू आएगी एन पाई। ये एक्स का एक मान आ गया जहां एन इंटीजर है, ठीक है। एक बार निगेटिव साइन ले लो इसमें, taking negative sign, taking negative sign, तो निगेटिव लेंगे कितना आएगा, four x is equal to two n pi minus का टू एक्स, इसको इधर ले आओ तो ये सिक्स एक्स हो जाएगा बराबर टू एन पाई, एक्स की वैल्यू आएगी एन पाई बाई थ्री। सभी केस में एन क्या है, इंटीजर को बिलोंग करता है। तो ये एक तरीका है। दूसरा तरीका हमने बताया कि वो sine C cos C minus cos D करके लगा दोगे तभी आ जाएगा, आंसर सेम आएगा, ठीक है। ओके, नोट करिए। सिक्स क्वेश्चन कह रहा है कि cos three x plus cos x plus cos minus cos two x is equal to zero, find the general solution of this equation. देखो ध्यान से, अब प्रॉब्लम ये है ना कि अगर फैक्टर के फॉर्म में दिया होता तो हम कुछ निकाल भी देते, तो प्लस लिखा हुआ करें क्या, तो इसको कुछ फैक्टराइज करना पड़ेगा, है ना, यानी कुछ ऐसा हो कॉमन हो जाए, कुछ भी हो जाए। तो आपको जरा ये दोनों टर्म देखिए, अगर यहाँ पर हम cos C plus cos D लगा दें, cos C plus cos D का फॉर्मूला हमने पढ़ा है two cos C plus D by two into cos C minus D by two. फार्मूले याद होने चाहिए। देखिए भैया, हम लिख देते हैं हर उसमें, लेकिन आपको मेमोराइज होनी चाहिए। तो इसमें सी डी लगा दो। अब आप कहेंगे इसमें इसमें लगा दे तो ये देखना भी पड़ेगा ना। हम इसमें जब लगाएंगे ना, और जब थ्री एक्स को प्लस एक्स करेंगे तो फोर एक्स आएगा, अपान टू करेंगे तो टू एक्स होगा, और टू एक्स यहाँ से कॉमन मिल रहा है, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं। तो यहाँ क्या लिखेंगे, two cos three x plus x by two into cos three x minus x by two और माइनस का कॉस, ये फॉर्मूला का काम खत्म, माइनस का cos two x is equal to zero. अब जरा इसको देखिए, इसको इम्प्लाइज कहते हैं। टू कॉस तीन प्लस एक चार बटे दो, ये कॉस टू एक्स हो जाएगा, इंटू ये इंटू में है कॉस, ये two x by two N x आएगा, माइनस का कॉस टू एक्स आएगा। अब आपको कितने टर्म दिख रहे हैं, एक टर्म, दो टर्म, तीन टर्म। हाँ हाँ, तीन नहीं है, ये दो मल्टीप्लाई में है इसलिए एक ही टर्म माना जाएगा। इसमें कॉमन क्या दिख रहा है, तो ये कॉस टू एक्स कॉमन है, यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा two cos x minus one is equal to zero. अब बताओ आपके दो फैक्टर हैं, एक ये वाला फैक्टर है, एक बार एक ये वाला फैक्टर है। एक बार इसको जीरो कर दो, तो taking cos two x is equal to zero. हमने इसके पहले फॉर्मूला आपको बताया है कि अगर cos theta is equal to zero हो तो थीटा की value two n plus one pi by two होता है। ये प्रूफ भी इसका बताया है इसके पहले वाले वीडियो में, उसको देख लीजिएगा तभी यहाँ पहुंचिएगा। तो यानी कि जनरल वैल्यू ऑफ एक्स लिखेंगे, जनरल वैल्यू ऑफ एक्स, तो यहाँ पर थीटा तो टू एक्स हो जाएगा, यह आएगा two n plus one pi by two. और जब एक्स निकालोगे तो इस टू को उधर ट्रांसफर करोगे तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, two n plus one pi by four. अब एन को बाद में लिखेंगे, इंटीजर है, हर जगह का है, इसको रिश्तेदार बताएं, ठीक है। तो ये आपका वैल्यू हो गई। अब सेकेंड फैक्टर ले लेते हैं आप। सेकेंड फैक्टर क्या है, अगेन सेकेंड क्या है, two cos x is minus one बराबर जीरो, तो यहाँ पर कॉस एक्स की वैल्यू क्या आएगी, वन बाई टू। अब वन बाई टू उस एंगल का मान बताओ जो पहली वैल्यू वन बाई टू देता है, कॉस सिक्सटी डिग्री देता है, कॉस सिक्सटी वन बाई टू होता है, सिक्सटी बोले तो पाई बाई थ्री। तो जब जनरल वैल्यू लिखेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, two n pi plus minus pi by three. ये बता चुके हैं फॉर्मूला अभी इसके पहले, इसलिए नहीं बता रहे हैं। जहां पर एन क्या है, बिलोंग्स टू इंटीजर, ये वेन नहीं है भैया, ये वेयर है। अब आप कहीं पूरा लिखो ना, अरे ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया, ठीक है।
देखिए जो सेवेंथ क्वेश्चन है ना, ये कई तरीके से, अब कई तरीके से एक दो मेथड से सॉल्व किया जा सकता है। कैसे? देखो, हम इसमें sine C plus cos D तो लगा नहीं सकते, वो काम खत्म हो गया। हम इसको फैक्टराइज भी नहीं कर पा रहे हैं, छोड़िए वो भी काम खत्म हो गया। हमारे पास कई तरीके इसको लगाने के हैं। एक तो तरीका ये है कि हम साइन टू एक्स को ब्रेक कर दें two sine x cos x, वहाँ कॉमन ले लें, ठीक है। एक तो तरीका ये है, फर्स्ट मेथड जो हम लगा रहे हैं, इसके तीन मेथड्स ये लग सकता है। फर्स्ट मेथड यही ठीक है, छोड़ो एक ही मेथड लगाओ, बता देंगे वो वाला। Two sine x into cos x ले लें, भाई मेन कॉमन लेना होता है ना, फैक्टराइज करना, इन प्लस कॉज एक्स कर दें, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। बोले आप लगा रहे हो क्या एक दिक्कत है, हम तो नोट कर रहे हैं, ऐसा थोड़ी होता है। यहाँ से कॉमन क्या दिख रहा है, यहाँ से दिख रहा है कॉज एक्स कॉमन, तो अंदर क्या बचेगा, two sine x plus one is equal to zero. अब दो फैक्टर हो गए, एक कॉज एक्स फैक्टर है और एक two sine x plus one factor है। तो एक बार आप करेंगे क्या, कॉज एक्स को जीरो मान लेंगे, और जीरो के केस में आपको जनरल वैल्यू मालूम है, x is equal to two n plus one pi by two, ये बताया जा चुका है आपको, ठीक है। सेकेंड फैक्टर ले लें and two sine x plus one बराबर जीरो कर दें, तो यहाँ से साइन एक्स की वैल्यू आएगी माइनस वन बाई टू। अब माइनस वन बाई टू किसकी वैल्यू होती है, जरा इसको सर्च करिए। माइनस को आप खा जाइए, खा गए, अब बताइए किसकी वैल्यू होती है। देखिए दो तरीके, माइनस को खा जाइए, खा गए, ये साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है, थर्टी डिग्री। अब थर्टी डिग्री माइनस निगेटिव कहाँ होता है साइन? अब आप कहेंगे साहब साइन यहाँ निगेटिव यहाँ निगेटिव, ये वाला जो है ना क्वाड्रेंट वो इसके पास है, तो इसको हम लिखेंगे साइन तीन सौ साठ माइनस तीस, कोई दिक्कत, माइनस साइन थर्टी आएगा ना। और ये होता है पाई बाई सिक्स, अब मैं पाई में कन्वर्ट करता हूँ, बोले अच्छा हम कैसे काटें, अब आप ना काटो, और ये two pi minus pi by six, तो कितना आएगा, ग्यारह पाई बाई सिक्स आएगा। दोनों तरीके समझेंगे आप, तो ये ग्यारह पाई बाई सिक्स आएगा, और इधर से जब चलोगे कितना आएगा, तो pi plus pi by six आएगा, ठीक है। तो क्लॉकवाइज चले या एंटी क्लॉकवाइज चले, कोशिश करें कि आप एंगल को पॉजिटिव लें, कोशिश ही करें, ठीक है। तो हम ये एंगल ना लेकर के क्या करेंगे, इसमें sine pi plus pi by six ले लेंगे, ले वो भी सकते हैं, ले वो भी सकते हैं, आंसर कहीं कहीं वो भी आ जाता है। तो इसको लिखेंगे sine pi plus pi by six, खोलेंगे तो minus sine pi by six आएगा, यह आएगा sine seven pi by six. और अभी हमने साइन <clears throat> के केस में बताया है एक्स इज इक्वल टू क्या आएगा, n pi plus minus one to power n into seven pi by six, जहां एन क्या है, इंटीजर को बिलोंग करता है दोनों ही केस में, एक साथ लिख दिया। तो this is the question number seven. समझ में आ रहा होगा। अब फैक्टर्स हैं, एंगल्स हैं, ये <clears throat> तो मालूम होना चाहिए, बिना इसके तो काम चलेगा नहीं, ठीक है।
क्वेश्चन है sec square two x is equal to one minus tan two x. अब प्रॉब्लम है कि सेक का फॉर्मूला बताया नहीं गया, तो सेक को अब आपको हिसाब सेक को कॉज में कन्वर्ट कर लेते हैं, कन्वर्ट कर लेते हैं कि इधर टेन साहब बैठे हुए हैं, चूंकि टेन सेक के रिश्तेदार होते हैं तो हमको सेक का फॉर्मूला वो लगाना पड़ेगा जो टेन के टर्म में हो। तो हमने पढ़ा है कि one plus tan square theta is equal to होता है सेक स्क्वायर थीटा, थीटा यहाँ पर टू एक्स है, तो इसको लिख सकते हैं आप one plus tan square two x is equal to one minus tan two x लिखा जा सकता है। अब सब एक रिश्तेदार में आ गए, सबको एक तरफ शिफ्ट कर दो तो आएगा one plus tan square two x minus one plus tan two x is equal to zero. One से वन कट गया, कॉमन कुछ दिख रहा है। अब देखिए अगर यहाँ पर टू एक्स ना होता, अगर यहाँ टू एक्स ना होता, यहाँ सेक स्क्वायर एक्स होता तो यहाँ पर एक्स होता, तो फिर टेन टू एक्स को ब्रेक करना पड़ता ना। टेन टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, two tan square theta upon one minus tan square theta, तब वो करना पड़ता। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि टेन टू एक्स कॉमन है, तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ बचेगा tan two x plus one बराबर जीरो। अब दो फैक्टर आपके पास आ गए, तो एक बार आप क्या करेंगे, टेन टू एक्स को जीरो कर देंगे, और जीरो के केस में भी हम बता चुके हैं टेन को एन पाई करते हैं। तो जब जनरल वैल्यू ऑफ एक्स लिखेंगे तो यहाँ क्या आएगा, two x is equal to n pi, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, एन पाई बाई टू। तो एक तो आपका ये वैल्यू आ जाएगी, है ना। और जब आप सेकेंड फैक्टर लोगे, second factor, second factor, second factor क्या आपका है, सेकेंड फैक्टर है आपका tan two x plus one, tan two x plus one बराबर जीरो, तो tan two x is equal to minus one. और माइनस वन को सर्च करिए टेन में किसकी वैल्यू होती है, अब माइनस को तो भूल जाओ, भूल गए आप, तो ये टेन पाई बाई फोर की वैल्यू होती है, ठीक है। और टेन निगेटिव कहाँ होता है, एक मिनट, टेन निगेटिव कहाँ होता है, तो आप कहेंगे टेन यहाँ यहाँ निगेटिव होता है। हमने ए एस टी सी पढ़ा है ना, पढ़ा है कि आप बोले बाहर को A S T C S T C क्या बता रहा है भाई। <laughs> ऑल यहाँ ऑल पॉजिटिव, यहाँ साइन और साइन का उल्टा कॉसेक पॉजिटिव, यहाँ टेन टेन का उल्टा कॉट पॉजिटिव, यहाँ कॉज और कॉज का उल्टा सेक पॉजिटिव। यहाँ पर निगेटिव होता है टेन, यहाँ पर निगेटिव होता है, तो पहली वैल्यू ये आ रही है आपको, तो इसको लिख सकते हैं tan pi minus pi by four, तो आएगा tan three pi by four, three pi by four. तो ये यानी टेन टू एक्स बराबर क्या आ गया, ये एक्स है भाई साहब, सॉरी टू एक्स बराबर tan three pi by four. तो जब जनरल वैल्यू आप लिखेंगे एक्स की, जनरल वैल्यू ऑफ एक्स लिखेंगे जनरल यहाँ लिखे दे रहे हैं, जनरल वैल्यू ऑफ एक्स, तो यहाँ पर टू एक्स आ जाएगा और यहाँ क्या होता है n pi plus three pi by four, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी n pi by two plus three pi by eight, जहाँ लिख देंगे यहाँ एन बिलोंग्स टू इंटीजर, ये एन जो है यहाँ पर इंटीजर है। तो ये आपका क्वेश्चन एट का सोल्यूशन है। समझ में आ रहा होगा मेरे हिसाब से, कोई टफ नहीं है। हाँ फार्मूले तो याद करने पड़ेंगे ना, ठीक, ओके। देखिए ये नाइन्थ क्वेश्चन है, sine x plus sine three x plus sine five x is equal to zero. यहाँ पर वही लफड़ा फंसा है, फैक्टराइज कैसे करें। तो फैक्टराइज में देखना पड़ता है किसको नज़दीक लिखा जाए। देखिए अगर मैं इसको इसको पास लिखता तो x प्लस फाइव एक्स हो जाएगा सिक्स एक्स, और सिक्स एक्स बाई टू करेंगे तो थ्री एक्स आएगा, तो नहीं ये फैक्टर कॉमन हो सकता है। तो मैं ऐसा करता हूं कि इसको इसको एक साथ लिख देता हूं। अब देखो लिखने के लिए आप चाहे इसको पहले करो इसको बाद में करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं उसको पहले कर दे रहा हूँ क्योंकि बड़ा है वो, ऐसा कोई नियम नहीं है, आप बाद में भी लिख सकते हैं। Sine x plus sine three x is equal to zero, ये कर दिया हमने। अब यहाँ पर लगा दिया sine C plus sine D का फॉर्मूला, अभी लिखेंगे नहीं, हम पीछे बता चुके हैं। Two sine C plus D, वो तो हम फॉर्मूला बोल भी रहे हैं, by two into cos C minus D by two, और प्लस साइन थ्री एक्स लिखा हुआ है बराबर जीरो। देखिए टू साइन, अब जब फाइव एक्स प्लस एक्स करोगे तो सिक्स एक्स बाई टू आएगा, यानी साइन थ्री एक्स हो जाएगा, इंटू कॉस ये फोर एक्स बाई टू आएगा, कॉस टू एक्स हो जाएगा, प्लस साइन थ्री एक्स हो जाएगा। आपको कुछ कॉमन दिख रहा है? यहाँ से दो स्टेप हैं, दो टर्म है, दो टर्म में से क्या कॉमन दिख रहा है? तो आप कहेंगे भाई साइन थ्री एक्स कॉमन दिख रहा है, निकालो बाहर साइन थ्री एक्स, अंदर क्या बचेगा two cos two x plus one बराबर जीरो। अब दो फैक्टर आपके पास हैं, एक बार इसको जीरो कर दो, एक बार इसको जीरो कर दो। तो फर्स्ट फैक्टर लेते हैं हम, फर्स्ट फैक्टर क्या लिखेंगे, sine three x is equal to zero. और अभी हम जीरो के केस में फॉर्मूला बता चुके हैं कि जब जनरल वैल्यू लिखेंगे तो आएगा three x is equal to n pi, ठीक है, एक्स की वैल्यू क्या आएगी एन पाई बाई थ्री। तो एक तो ये वैल्यू आपकी आ गई है ना, और एक बार सेकेंड फैक्टर को जीरो करते हैं, थोड़ा जगह लेंगे हम, इसको नोट कर लिया होगा है ना, इसको रब कर रहे हैं। जब सेकेंड फैक्टर लिखोगे, सेकेंड फैक्टर, सेकेंड फैक्टर क्या है, two cos two x plus one बराबर जीरो, तो यहाँ पर कॉस टू एक्स की वैल्यू आएगी माइनस वन बाई टू। वही हम माइनस को भूल जाते हैं, तो ये किसकी वैल्यू है, माइनस कॉस, ये वैल्यू है वन बाई टू किसकी वैल्यू होती है, कॉस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है, यानी पाई बाई थ्री की वैल्यू होती है। अब कॉस निगेटिव होता है सेकेंड क्वाड्रेंट में, तो लिख सकते हैं pi minus pi by three बोले तो cos two pi by three.
तो जब जनरल वैल्यू लिखेंगे आप तो टू एक्स बराबर क्या होगा, two n pi plus minus two pi by three. तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, n pi plus minus pi by three, where n belongs to integer, जहाँ एन क्या है वो इंटीजर को बिलोंग करता है। तो इस प्रकार से ये एक साइज है 3.4, ठीक है। वैसे तो ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन NCERT का चैप्टर खत्म हो चुके हैं, लेकिन चूंकि मिसलेनियस भी है, मिसलेनियस का मतलब मिलवा, मिलवा मतलब <laughs> सब मिला हुआ है, ठीक है। तो वो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, इसके लगा लीजिएगा। और ठीक है, नमस्कार।